सुप्रभातम प्यारे बच्चो मैं अंज्री चौधरी कक्षा छे विश्य संस्कत में आपका पुनहे स्वागत करती हूँ बच्चो आपकी घर्मियों की छुट्टियां समाप्थ हो चुकी हैं आप छुट्टियों में खूब खेले होंगे घूमने भी गए होंगे यानि यानि हॉलिडे हॉमवर जो आपको छुट्टियों का कार्य मिला था आपने वो भी पूर्ण कर लिया होगा मुझे उमीद है सभी बच्चे स्वस्थ होंगे और मस्थ होंगे बच्चो अब हम छुट्टियों से अपना ध्यान हटा कर पुनहें अपने अध्यन की ओर ध्यान लगाएंगे यानि अपनी पढ़ाई की तरफ फिर से ध्यान देंगे बच्चो हमारा पाठ पाच पूर्ण हो चुका था आज हम शश्ट पाठ यानि पाठ छे समुंद्र तटह का ध्यान करेंगे समुंद्र तटह यानि समुंद्र का किनारा बच्चो यह देख रहे हैं पाठ को पढ़ने में सहता यानि आसानी होगी शबदार्था यानि शबदार्थ समुंद्र तटह समुंद्र का किनारा पर्रे टनाय यानि घूमने के लिए तरंगें लहरों से या लहरों के साथ नौकाभे नौकाओं द्वारा नौकाओं मतलब नावों नावों के लिए ब जल विहारम यानि जल कीड़ा यानि पानी में खेलना बालु का भी बालुओं से जो बालु होती है जिसको आप रेता बोलते हैं उसके लिए है बालु बालु का ग्रेहम बालु का घर या घरोंदा मध्य मध्य बीच बीच में प्रभाह यंती धो देते हैं या बहा देते हैं प्रचलते एव यानि चलती ही रहती है परेटना इस्थनानी यानि घूमने की जगह मतस्य जीवनह मचुआरे स्वजीविकां अपनी जीविका को चालियंती चलाते हैं अतीव बहुत अधिक स्वर्यम बे टोक या यथेच यानि बे रोक टोक वहरंती घूमते हैं या टहलते हैं दीग्रतम सबसे लंबा प्रायद्वीप तीन तरफ जल से घिरा हुआ भूभाग संगम मिलन युगपदेव एक ही साथ द्रश्टुम शक्यते देखा जा सकता है शबदर्थ बहुत थे बच्चों सबसे पहले आप शबदर्थ को पढ़ेंगे वह याद करेंगे उसके बाद में आप पाठ को पढ़ेंगे जिससे आपको बहुत ही अच्छा पाठ समझ में आएगा और आपको अच्छा भी लगेगा चलिए अब हम पाठ को पढ़ेंगे वह समझेंगे एशह समुन्दर तटर यह समुन्दर का किनारा है अत्र जना परिटनाय आग अच्छनती अत्र मतलब यहाँ जना लोग परिटनाय यानि घूमने के लिए आते हैं केचन तरंगे कीड़ती केचन यानि कुछ तरंगों से खेल रहे हैं केचन अच्छा नौका भी जल विहारम कुरवनती यानि कुछ नौका यानि नाव में जल विहार यानि नाव से घूम रहे हैं कुछ गैन से खेल रहे हैं यानि आप देख रहे हैं चित्र में कुछ गैंद से खेल रहे हैं कुछ यानि नाव में चल रही हैं यहाँ पर नाव में घूम रहे हैं और कुछ बच्चे गैंद से खेल रहे हैं तेशु केचे ने कंदु के खेल दी यानि वहां कुछ गैंद से खेल रहे हैं बाल कहा च, बालु का भी, बालु का ग्रैम रचियन्ती, यानि आप देख रहे हैं बालु का यानि लड़के च, बालक और बालिका या हम लड़के लड़के भी कह सकते हैं, बालु का भी, यानि बालु का ग्रैम, यानि बालु का घर रचियन्ती यानि बना रहे हैं, यानि ब बालू का घर बना रहे हैं मध्य मध्य तरंगा बालू का ग्रयम प्रवाहयंती मध्य मध्य यानि बीच बीच में तरंगे यानि लहरे आकर बालू के घर को बहा कर ले जाती हैं बच्चो ये काफी वीडियो फिर लंबी हो जाती है तो दिक्कत होती है हम यहां यहां तक प्रवाहयंती तक हमने आपको पढ़ाया इस से आगे हम आपको इसका अध्यान कल कराएंगे सभी बचे पहले शब्द पढ़ेंगे फिर यहां तक पाठ को पढ़ेंगे वा समझेंगे धन्यवाद